दोस्तों नमस्कार, मैं नाना पाटेकर जूनियर आप सबका स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। आज संडे क्वेश्चन आंसर का दिन है, आपके क्वेश्चंस पे बात करेंगे। आज के दिन का मैं बड़ा एक्साइटमेंट के साथ में वेट करता हूं क्योंकि डायरेक्ट आप लोगों से बात करने का मौका मिलता है। वीडियो चालू करने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, बी एस के व्लॉग्स भाई बोलते हैं, आप बीच बीच में गायब क्यों हो जाते हो भैया, इस बार ऐसा तो नहीं करोगे? छत्तीसगढ़ के नाना पाटेकर जी। नहीं, इस बार ऐसा नहीं करूंगा, इस बार मैं रेगुलर रहूंगा। हर बार मैं ऐसा बोलता हूं, लेकिन इस बार मैं पिछले बत्तीस दिनों से रेगुलर हूं, तो लगता है कि मैं रेगुलर रहूंगा। कहते हैं किसी भी चीज़ को इक्कीस दिन तक लगातार करने से उसकी आदत पड़ जाती है, वैसे ही शायद मेरे को भी अभी रेगुलर रहने की आदत लग रही है। डी एन के टेक्निकल भाई बोलते हैं, भैया आपने पहले बताया था कि आपने बी सी ए किया है तो आपको तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होना चाहिए, लेकिन आप टीचर कैसे बन गए? भैया प्लीज़ अपना क्वालिफिकेशन के बारे में बताइए, love from Kawardha C G. D N K भाई, ये सही बात है कि मैंने बी सी ए किया है और गलती से बी सी ए कर लिया है। बारहवीं तक का मेरा ऐसा टारगेट था कि मेरे को डॉक्टर बनना है, मेरे पापा का भी ये टारगेट था, लेकिन बारहवीं में ऐसा क्या मेरा दिमाग घुमा कि मैं कंप्यूटर्स की फील्ड में आ गया और बी सी ए कर लिया। और बी सी ए करने के दौरान मेरे को पता चला कि भाई क्योंकि मेरा मैथ इतना अच्छा नहीं है तो कंप्यूटर की फील्ड में ज़्यादा शायद मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। उसके बाद फिर मैं टीचर बन गया, गलती से टीचर बन गया, और अभी गलती से यूट्यूबर बन गया हूँ मैं। और सारी ज़िंदगी मैं यूट्यूबर नहीं रहूँगा, कुछ और बनना है, देखते हैं ज़िंदगी कहाँ लेके जाती है। अगला प्रश्न है, रिंकू स्लाइप बाई पूछते हैं, सर डिसीजन मेकिंग पर्सन कैसे बने? मैं कभी-कभी अपने ओन डिसीजन नहीं ले पाता, प्लीज़ आंसर मी। ये चीज़ मेरे साथ भी होती है, डिसीजन लेने में कई बार मैं भी घबराता हूँ कि ये जो मैं कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ। छोटे-छोटे डिसीजन लेने के लिए भी कॉन्फिडेंस नहीं आता है। लेकिन एक चीज़ तय है, हम लोग अगर डिसीजन नहीं ले पाते हैं तो टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, इसीलिए जल्दी से जल्दी डिसीजन ले लेना चाहिए। अगला प्रश्न है, राज यादव भाई बोलते हैं, फुल टाइम यूट्यूबर होना फ्यूचर के लिए ठीक है कि नहीं? यूट्यूब को प्राथमिकता देना कितना परसेंट सक्सेस है? क्या यूट्यूब इनकम का अच्छा सोर्स हो सकता है? क्या यूट्यूब इनकम का अच्छा सोर्स हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बहुत अच्छा सोर्स हो सकता है। यूट्यूब को प्राथमिकता कितना परसेंट देना सक्सेस है, ये तो क्वेश्चन मेरे को समझ में नहीं आया। और लेकिन आपका पहला प्रश्न है कि फुल टाइम यूट्यूबर होना फ्यूचर के लिए ठीक है कि नहीं? बिल्कुल भी ठीक नहीं है। सिर्फ यूट्यूब की बात नहीं है, कोई भी चीज़ full time source of income सिर्फ एक रहे तो वो रिस्क है। तो सोर्स ऑफ इनकम अलग-अलग होने चाहिए। किसी भी एक चीज़ को फुल टाइम करके सिर्फ उसके भरोसे नहीं बैठे रहना चाहिए, कुछ-कुछ और चीज़ें भी करती रहनी चाहिए पैरेलल। अगला प्रश्न है, ट्रैकर बॉय बोलते हैं, भैया जी क्या गोलू ने अपने दादा दादी को देखा है? उनके बारे में बताइए। आपके पापा के बारे में पता है लेकिन मम्मी के बारे में नहीं मालूम।
Love from Himachal. Golu ने अपने दादाजी को देखा है, दादी को नहीं देखा है गोलू ने। गोलू की दादी जी काफ़ी पहले भगवान के पास चली गई थी तो उन्होंने नहीं देखा है। अगला प्रश्न है, आप स्ट्रेस से कैसे डील करते हो? मैंने ये देखा है कि जब मैं खाली बैठता हूँ तो मेरे को ज़्यादा स्ट्रेस होता है। जब मैं व्यस्त रहता हूँ, जब मैं कुछ ना कुछ करते रहता हूँ, जब कुछ ना कुछ हम लोग एक्शन करते रहते हैं तो स्ट्रेस नहीं के बराबर होता है। स्ट्रेस वाली चीज़ें तब ज़्यादा पैदा होती हैं जब हम लोग एक्शन करना कम कर देते हैं, बंद कर देते हैं, आलस करना चालू कर देते हैं। ऐसा मेरे साथ हुआ है पर्सनली, मेरे साथ ऐसा होता है। जब हम लोग रुक जाते हैं तो नई नई बाधाएं पैदा होती हैं, जब हम लोग चलते रहते हैं तो नए नए रास्ते भी बनते जाते हैं। तो बस मैं स्ट्रेस से डील करने के लिए खुद को बहुत ज़्यादा बिजी कर लेता हूँ। अगला तो प्रश्न नहीं है, तारीफ़ है। बहुत सारे प्रश्न ले रहा हूँ तो एक तारीफ़ तो लेना बनता है। सौरभ सरकार भाई बोलते हैं, keep up the good work, be proud of yourself that you bring a smile on others face through your blogs, keep shining. Thank you so very much Saurabh भाई। और आपने चैनल मेंबरशिप भी ज्वाइन करी है, उसके लिए भी शुक्रिया। छोटा आर्टिस्ट, सर आपने कभी कैमरा ऑन होते हुए झूठ बोला है हमसे? अगर बोला है तो क्या झूठ बोला है हमसे बताइए। और शैतानी हंसी वाला इमोजी भी ये लगाए हैं। कैमरा ऑन करके मैंने झूठ बोला है। कई बार मैं उतना ज़्यादा खुश नहीं रहता हूँ, कई बार उतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं रहता हूँ, कई बार कई बार दिमाग में बहुत सारे स्ट्रेस चलते रहता है। फिर भी मैंने आप लोगों को इंटरटेन करने की कोशिश करी है। कुछ बातें शायद छुपाई होंगी, स्ट्रेस वाली बातें। आजकल मैं नेगेटिव बातें ज़्यादा कैमरा पे नहीं करता हूँ, तो हाँ झूठ शायद मैंने बोला है। अनुराग जी बोलते हैं, sir what are your plans for boosting up your income so you can buy your dreams. अपने इनकम को बढ़ाने के लिए आप क्या क्या करने वाले हैं? अनुराग भाई मैं ये गलती बहुत बार कर चुका हूँ, दोबारा नहीं करूँगा। मैं पहले से अपने जो प्लान्स हैं, एक्शन प्लान्स हैं, पहले से बता देता था कि मैं ये करने वाला हूँ, वो करने वाला हूँ, उससे लोगों की नज़र लगती थी। और एक चीज़ इतने सालों में मैंने सीखा है कि action speaks louder than words. जो हम लोग बात करते हैं, बात करने से ज़्यादा ज़रूरी है हम लोग करके दिखाएं। फ्यूचर में बहुत सारी प्लानिंग है मेरी अपनी इनकम को बूस्ट करने की। जैसे जैसे धीरे धीरे चीज़ें एग्जीक्यूट होंगी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा। पहले से मैं बड़ी बड़ी कोई बात नहीं करना चाहता हूं क्योंकि उसका काफ़ी नुकसान मैंने देखा है। सो फ्यूचर प्लान्स हैं बहुत सारे जो फ्यूचर में आपको भी पता चलेंगी। अगला प्रश्न बड़ा इंटरेस्टिंग है। सूरज ध्रुव भाई बोलते हैं, नमस्ते सर, आपकी लव स्टोरी मूवी सिर्फ तुम या मुस्कान दोनों में से कौन सी मूवी जैसी है, प्लीज़ बताइए। कौन सी मूवी जैसी है ज्योति? ज्योति के अनुसार हमारी जो कहानी है वो सिर्फ तुम की तरह है। Want to know about your work history, what you use to do when you use to live at your village and what you do right now at Raipur for living. Love your channel and content. Say hi to Golu and Jyoti भाभी। Thank you Indranil भाई तारीफ़ करने के लिए।
अभी फ़िलहाल मैं रायपुर में फुल टाइम यूट्यूबर हूँ। अभी यूट्यूब मेरा मुख्य काम है। इसके अलावा मेरे वर्क हिस्ट्री की अगर बात करें तो सबसे पहले मैं काम की शुरुआत किया था जब मैं बिलासपुर में पढ़ता था। उस समय कॉलेज के साथ साथ मैं पार्ट टाइम सेल्स का काम चालू किया था, सेल्समैन वाला, जो वाटर प्यूरीफायर होता है, आरओ वाटर प्यूरीफायर, वो डोर टू डोर जाके बेचने वाला, एलआईसी बेचने का भी मैंने काम किया, उसमें भी मैं फेल हो गया। उसके बाद फिर घर में मेरे ट्रैक्टर थी तो ट्रैक्टर से बिल्डिंग मटेरियल सप्लाई करने का काम मैंने करके देखा, उस पर भी मैं फेल हुआ। वेटरगिरी भी करके देखा, उस पर भी फेल हो गया। टीचर की नौकरी उसके बाद करी मैंने लगभग बारह साल तक। और बीच में जब मैं टीचर था, जॉब थी, उसमें साथ साथ मैं कंप्यूटर सेंटर चला के भी देखा और लगभग एक डेढ़ साल तक मैं कंप्यूटर सेंटर चलाया, फिर उसको वाइंड अप किया। इसके अलावा मैं चार पाँच साल तक नेटवर्क मार्केटिंग भी किया हूँ। अभी फ़िलहाल यूट्यूब कर रहा हूँ, फ्यूचर में देखते हैं और क्या क्या करना बचा है मेरा। अगला प्रश्न है U P eighty three vlog. Sir नमस्कार, मेरा नाम फैजान है, मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। जीवन में बहुत सी कठिनाइयाँ हैं, उनका कैसे सामना करूँ, समझ नहीं आता है कुछ, ज़िंदगी में क्या करना है सर बताइए प्लीज़। फैजान भाई, ऐसा होता है सबकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ कठिनाई होती है और जब सामने कठिनाई होती है तो समझ में नहीं आता है कि क्या करूँ, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। थोड़ी देर के लिए आप ठंडे दिमाग से सोचिए और आपको जो अगला कदम समझ में आता है उस पर काम करना चालू करिए। अगर अभी आप स्टूडेंट हैं, जैसा आपने बताया ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो अभी आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करें। बहुत ज़्यादा दूर की ना सोचें, बहुत ज़्यादा लंबा ना सोचें। कई बार लोग बोलते हैं कि दूर की सोचो, दूर की सोचो। होता क्या है कि जब हम लोग बहुत ज़्यादा दूर की सोचने लगते हैं तो कई बार डर लगता है, फियर कि अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा हो गया तो क्या होगा। ज़्यादातर वो चीज़ें वैसी होती नहीं हैं। तो ये जो फियर है उसकी वजह से हम लोग को स्ट्रेस होता है बहुत ज़्यादा। वर्तमान में जिए, वर्तमान में आपको पता है कि आपको इस समय क्या करना चाहिए। हो सकता है इस समय आप ये यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है इस समय आपको एग्ज़ाम की तैयारी करनी होगी या फिर कुछ पढ़ाई करनी होगी, तो बिल्कुल आप ये वीडियो बंद करके वो काम कर सकते हैं। इससे आपको स्ट्रेस भी कम होगा। जब हम लोग कोई एक्शन करते हैं तो हमारा स्ट्रेस धीरे धीरे कम होता है, जब हम लोग प्रोडक्टिव होते हैं तो। और जब हम लोग खाली बैठ जाते हैं तो जो समस्याएं हैं वो बढ़ती जाती हैं। खाली बैठने से समस्याओं का साइज और बढ़ते जाता है। जब हम लोग कुछ करते हैं तो समस्याएं धीरे धीरे दूर होती जाती हैं, समस्याओं से जब हम लड़ते हैं तो। एक बहुत खूबसूरत कमेंट आया था जब मैं काफ़ी स्ट्रेस से गुजर रहा था, जब मेरी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं थी। एक भाई ने कमेंट किया था कि आप जितना डरोगे ज़िंदगी उतना ज़्यादा डराएगी, इसीलिए पूरे हिम्मत के साथ ज़िंदगी का सामना करिए। और मेरा आशीर्वाद है आपके साथ, मेरी दुआएं हैं आपके लिए कि आपका भविष्य उज्जवल हो।
आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर मैं आपका प्रश्न शामिल नहीं कर पाया होऊंगा तो क्षमा चाहूँगा। कुछ रिपीटेड क्वेश्चंस थे वो मैंने नहीं लिया। मैं चाहता हूँ कि हर बार कुछ नए नए क्वेश्चंस लें, नए नए भाई लोगों से बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर होगा संडे को। मैं जनरली सैटरडे को क्वेश्चंस मंगाता हूँ, तो नेक्स्ट सैटरडे को आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया होगा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ पुराने कुछ वीडियोस देखें, और अगर आपको सब्सक्राइब करने का मन करे प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मुझे अभी तक इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है, प्लीज़ फॉलो कर लीजिए। Ride safe, always wear a helmet. जय हिंद, जय भारत।